गौतम बुद्ध को किसी ने पूछा कि इनसान की सबसे बड़ी गलत फैमी किया है उन्होंने बहुत सुन्दर जवाब दिया उन्होंने कहा कि इनसान की सबसे बड़ी गलत फैमी है कि इनसान को लगता है कि उसके पास बहुत वक्त है सही बात है ना क्योंकि हमें लगता है हम वारे पास बहुत वक्त है, पर जब ये वक्त बीत जाता है, उसके बाद उसकी वैल्यू हमें समझ में आती है। मैं हमेशा कहती हूँ, वक्त की कदर करना सीखो, क्योंकि अगर आप वक्त की कदर नहीं करेंगे, तो ये वक्त आपकी कदर नहीं करेगा। एंड वक्त के लिए यानि time के लिए कहा जाता है, you cannot keep it, but you can use it. मैं इस time के लिए मैं कहती हूँ, कि ये time मिलता तो free में है, पर एसकी कीमत कोई अधा नहीं कर सकता। I have got two news for you, one is bad news and one is good news. The bad news is time flies, but the good news is you are the pilot. क्योंकि समध का control आपके हाथ में है. You can multiply your wealth, but you cannot buy time. Time and teacher, दोनों हमें सिखाते हैं. But फर्क सिफ इतना है, कि teacher पहले सिखाता है, बाद में एक्जाम लेता है. और time पहले एक्जाम लेता है, बाद में हमें सिखाता है. एक साल की value अगर आपको जाननी है, तो उस student से पूछो, जो एक साल fail होके घर पे बैठा है. अगर एक महिने की value जाननी है, तो उस मा को पूछो, जिसने आकरी महिने में अपने बच्चे को गवा दिया है. अगर एक मिनिट की वैल्यू जाननी है तो उस मुसाफिर से बात करो जिसने एक मिनिट के गैप की वज़े से अपना ट्रेन, अपना फ्लाइट, अपना बस मिस कर दिया है एक second के value जाननी है तो उस इंसान से पूछो जिसका accident होते होते एक second के लिए रह गया है और अगर एक millisecond के value जाननी है तो उस Olympic के खिलाडी से पूछो जो एक millisecond के वज़े से अपना medal चोग गया है इसी लिए तो कहते हैं time is the most valuable thing in our life और इसके साथ साथ मेरे भी seminar का time हो चुका है मुझे लगता है कि आज ये सारी information share करके मैंने अपने वक्त का सही इस्तिमाल किया है और मैं उमीद करती हूँ कि आप भी अपने वक्त का सही इस्तिमाल करेंगे क्योंकि time is priceless